जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। व्यापार चलने में दिक्कत आ रही है, व्यापार चल नहीं पा रहा है या आपके काम में रुकावटें बनती जा रही हैं, भाग्य सो गया है, भाग्य रुक गया है, तो आपको दीपावली के दिन कौन से महा टोटके कर लेने चाहिए। पहली बात, दीपावली के दिन आपको पीपल के ऊपर जाकर एक ताला ज़रूर चढ़ाना चाहिए। सिर्फ ताला चढ़ाइएगा और उसकी चाबी ले जाकर कहीं बहुत दूर किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दीजिएगा या किसी सुनसान जगह पे गड्ढा करके वहां पर गाड़ आइएगा। आज के दिन आपको पीपल के पेड़ पर हल्दी की गांठ ज़रूर बांध कर आनी चाहिए। अगर आपका व्यापार किसी रीज़न से नहीं चल पा रहा है तो आपको आज के दिन चार किलो कोयला लेना है, लकड़ी से बना हुआ कोयला। उस कोयले को आपको अपनी दुकान के सामने खड़े होकर या आपका जो व्यापार क्षेत्र है वहाँ खड़े होकर आपको सात बार घुमा लेना है। तत्पश्चात आपको एक मिट्टी का बड़ा सा कसोरा लेकर उसके अंदर आपको ये कोयला रख के उसके ऊपर आपको अट्ठारह लौंग रखकर आपको इस कोयले को जला आना है। कोशिश करिएगा कि ये कार्य आप पीपल के नीचे ही करें तो इसका फल आपको बहुत अच्छा मिलेगा। अगर आपका व्यापार चलने में दिक्कत हो रही है या आपके व्यापार से आपको धन अर्जन नहीं हो पा रहा, आपका कर्जा बढ़ता चला जा रहा है, तो आज आपको क्या करना चाहिए? माँ लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए बहुत छोटा सा उपाय मैं आपको बताती हूँ। आपकी जो भी कार्य क्षेत्र की जगह है, जो आपका व्यापार का क्षेत्र है, आपकी दुकान है, आपकी फैक्ट्री है, जो भी आपका व्यापार की जगह है, वहां पर आपको केसर डालकर आज के दिन घी का दीपक मोली की बत्ती के साथ जलाना चाहिए और माँ लक्ष्मी के आगमन की प्रार्थना करनी चाहिए। जो लोग जॉब में हैं, जिनकी जॉब जाने के डर है या जिनकी जॉब चली गई है और वो लोग वापस से चाहते हैं कि उन्हें जॉब मिल जाए, उन्हें आज की रात्रि क्या कार्य करना चाहिए? आपको सात गोमती चक्र लेकर इकतालीस दाने काली उड़द की दाल लेकर साथ में इक्कीस दाने आपको लाल मिर्च के लेकर पीपल के पेड़ के नीचे थोड़ा सा गड्ढा करके गाड़ देने चाहिए। वहां पर बैठकर आपको प्रार्थना करनी चाहिए कि मेरी ये जॉब जो चली गई है या जाने वाली है या जो भी आपकी मनोकामना है आपकी जॉब को लेकर, उसको बोल दीजिए। और उसके बाद उस जगह पर जहां पर आपने गड्ढा किया था उसी के ऊपर आप आधा नींबू काटकर उसमें पांच लौंग लगाकर छोड़ आइए। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, चुपचाप घर आ जाइएगा। अमावस की रात्रि को रात को नौ बजे से लेकर बारह बजे के बीच में आप ये कार्य कर लीजिए, आपका कार्य सिद्ध हो जाएगा।
आज की रात्रि यानी कि दिवाली की महादीपावली की रात्रि को आपको अपने घर के प्रत्येक कमरे में पूजन के बाद शंख ज़रूर बजाना चाहिए, घंटी ज़रूर बजानी चाहिए, आपको ओम का उच्चारण ज़रूर करना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी की आगमन में भी वृद्धि होती है और आपके जीवन से जितनी भी माँ लक्ष्मी को लेकर दिक्कतें हैं वो सब दूर होती हैं। आज एक और विशेष उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ जिससे आपके घर में माँ लक्ष्मी हमेशा स्थिर रूप से बनी रहेंगी। ये काम औरतें करेंगी, सिर्फ घर की स्त्रियां करेंगी अपने घर में बरकत बढ़ाने के लिए। आपको एक लोटे के अंदर गेहूं भर लेना है आज के दिन। उसके ऊपर आप एक चांदी का सिक्का रख दीजिए। चांदी का सिक्का ना हो तो कोई चांदी का छोटा सा अपना गहना रख सकती हैं, वो भी ना हो तो आप नॉर्मल सिक्का रख दीजिएगा। उसको आप लाल कपड़े से बांध दीजिएगा और उसके बाद में उसके ऊपर आपको एक सुपारी और दो गोमती चक्र सिद्ध करे हुए रख देने हैं। माँ लक्ष्मी की आज से आपको निरंतर पूजा करनी है इकतालीस दिन। अगर पीरियड्स आ जाएंगे तो वो चार दिन छोड़ दीजिएगा, बाकी आप कंटिन्यू करिएगा। आपको इकतालीस दिन महालक्ष्मी की पूजन करनी है। ऐसा करने से महालक्ष्मी की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है और साथ ही साथ में आपके घर में बरकत बढ़ने लगती है, आपके बच्चों का भाग्य बढ़ने लगता है, आपके पति का सौभाग्य बढ़ने लगता है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर आऊंगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका भी जिनसे आप प्यार करते हैं। हम फिर जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।